हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको IUPAC नाम निकालना इजी तरीके से बताऊंगा यह बस आपको एक ट्रिक को फॉलो करना है एक ट्रिक है दोस्तों और एक फॉर्मूला मैं आपके लेकर आया हूँ जो आप जो है IUPAC नाम करन जो है बहुत ही इजी तरीके से आप निकाल सकते हो जी हाँ दोस्तो और मैं एक बात आपको बता दूँ काफी छात्रों को problem होती है IUPAC किसे कहते हैं IUPAC किसे कहते हैं तो दोस्तो IUPAC उसे कहते हैं जैसे कि एक हम छोटा सा लेते हैं CH4 है ना तो CH4 को जो हिंदी होता है वो क्या होता है हमारा वो होता है मेथेन तो इस तरीके से लिख देते हैं मेथेन है ना मेथेन तो यह हमारा CH4 जो मेथेन है इसका हिंदी इसी को हम IUPAC कहते हैं है ना दोस्तों तो अगर आपको अगर एक्जाम में यह दे दे और बोल दे कि आपको IUPAC नाम निकाले तो आपका उपसेन में रहेगा मेथेन एथेन प्रोपेन तो आपको पता नहीं रहेगा कि इसका मतलब क्या होता है यही को मैं आपको IUPAC नाम करन निकालने के लिए सिखाऊंगा बस दोस्तों आप वीडियो को सुरू से लेकर लाश तक देते रहें आपको पूरी साथ या दोस्तों के साथ कुछ अच्छा करोगे यानि की वीडियो को सेर करोगे तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम आपकी इस वीडियो को दोस्तों एक ही फॉर्मूला है अगर आप उस ट्रिक को फॉलो कर लिये हैं तो जिन्दगी भर कभी नहीं भूलोगे जी हां दोस् फॉर्मूले है तो यह काफी काफी हिट फॉर्मूल новых अगर उस फॉर्मूलेों को अगर उस नेम करना निकाना थो आपको बहुत थी बहुत तरीके से निकानने आ जाएगा दोसयो देखे यह फॉर्मूला है one degree पूर्वे लगने पलस two degree पूर्वे लगने पलस नोखिय कार्बन स्रिंकला और पलस two अनू लगने जी हां दोस्थो पूर्वे लगना मुझसे कहेंगे जैसे कि example में हम आपको बताते हैं जैसे कि दोस्थो मेरा नाम है मुहम्मद इस्तिखार अनसारी इस तरीकेसे नाम है mohammad 出िकार अनसारी जी यां दोस्तों तो अभी मैंने आपको जो फॉर्मूला के बारे मैं बताएज दोस्तों वन डिगरी पुरवय लगने टू डिग्री पुरवे लगने मुख्य कारवन श्रिंकला अलू लगने तो दोस्तों ये देखे पहले मैं आपको ये फॉर्मूला पर बता देता हूँ अगर आप फॉर्मूला भूल गया है तब आपको कैसे याद रहेगा जैसे कि मेरा नाम है मुहम्मद इस्तेखार अन्सारी आपका भी नाम होगए दोस्तों अन्ये था तो जैसे कि देखे मुहम्मद हमारा है वह देखे हमारा शुरूवाला है शुरुवात है जाने कि टू डिग्री पुरवे लगने है और यह मुखी श्रिंकला जो हमारा यह करवन श्रिंकला समझें इस्तेखार और तीस मुहम्मद इस देखार अंसारी जैसे के एक्जामपल में लेते हैं डॉक्टर मुहम्मद अब्दूलकराम आजाद है ना चो शुरू में डॉक्टर लग रहा है तो वन डिग्री पुरवे लगने होता है उसके बाद मुहम्मद जो आगिया हमारा तूर दिग्री पुरवे और यह हमारा बीचनेम हो गया मेडल नेम और यह सरनेम हमारा टू डिग्री पुरवे लगने हो गया तो आई होप यह फॉर्मूला आप समझ गहोंगे दोसों अब मैं आपको बताओंगा यह फॉर्मूला को आप कैसे बना सकते हैं जी हां दोसों अब आप ध्यान से देखे वीडियो का अगर वाच कर ली है ना तो आई पेसी नाम निकालना आप सीख जाओगे और दोस्तों पसा नाने पर वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना अब जो है दोस्तों वन डिग्री पुरुवे लगना हम कीसे कहेंगे तो यह देखिए वन डिग्री पुरु आपका रहा सी यह रहा चारो तरफ जो है इसका हैड्रोजन देजिए कार्बन के चारो तरफ यह देखिए है ना तो यह देखिए हैड्रोजन को जो है कार्बन को जो है चारो तरफ जो है घेरे हुए है अब यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर हम परत्यसापन के यू हैड्रोकार्बन बनेगा तो यहाँ पर देखिया है हैड्रोकार्बन अगर केवल कार्बन और हैड्रोन रहा तो मित्रो जैसे कि यह जो है हमारा यह भी एक ही बंद बनाते हैं है ना दोस्तों एक ही बंद बनाते हैं यह हैड्रोन जो है वह एक ही बंद बनाते हैं तो इसके ज और क्लॉरीन भूरन बनाता है तो अगर सब्सकूल из सब्सक्राइब घ्ALत्वी यह इक बन बनाते हैं तो इसी कृतितोल पर जो आपको धुल्यादन करने यह को लिजन करते हैं ना में और यह हमारा ऐयोडिन दोस्तों आप देखिए अब आपको ध्यान से देना है अगर कोई भी वर्ड में एफ यूज हो रहा तो यानि के फुलोरीन हो रहा है यूज तो उसमें क्या लिखोगा फुलोरो लिखोगे फुलोरो यह लिखा गया है आपको क्या लिखना पड़ेगा फ्लोरो हाहनद दोस्तों अगर क्लोरीन नाम का बन्दद लिखे गर दिखा क्या लिखेंगे आप दूस्तों बात наж खते हैं तो प्रतिय अस्थापन हम उसे कहेंगे जैसे कि मैंने अभी एक्जामपल में बताएं कि H को जगा पर H को हटा करकर हम F लगा सकते हैं F को हटा कर B, R, C, L और I, Drain लगा सकते हैं मतलब दोस्तो एक्जामपल में अगर बताते हैं अगर आप कोई भी ट्यूसर में जा रहे हो या कोई भी स्कूल में जा रहे हो तो एक्जामपल में अगर वो है किसी कारण छुटी ले लिया तो माले कि वो सैंस पढ़ाता है और किसी कारण उसका छुटी हो गया तो उसके जगापर कोई और टीचर आपको आकर पढ़ा सकता है उसे हम परती अस्थापन कहते हैं एक एक्जामपल और लेते हैं दोस्तों जैसे के किरकेट खिलने जा रहे कम से कम 11 पिलियर होते हैं किरकेट में लेकिन आप जो है 13 पिलियर लेग जाओगे जो लेग जाओगे अगर 11 में से दो पिलियर अगर दुरघटना हो गई किसी करण दुरघटना हो गई तो उसी करण इन दो पिलियर को वहाँ पर ला सकते हैं उससे को क्या कहेंगे हम परती अस्थापन कहेंगे तो यह आप समझ कहें हैं अब आते हैं टू डिग्री पुरवे लगने के बारे म मतलब यह क्या कहलाएगा साइकलो कहलाएगा साइकलो साइकलो और हिंदी मामारा क्या हो जागा यह यह भी साइकलो हो जागा अगर रिंग बन रहा है तब है ना दोस्तो तो टू डिगरी पुर्वेल लग नहीं हमारा जो है यह फॉर्मूला है बहुत ही बेसिक तरीके से है अ मुख ये कार्बन स्रिंखला में क्या होता है जैसे कि कार्बन 1 तो कार्बन 1 को क्या कहेंगे हम मेथ कहेंगे मेथ कहेंगे कार्बन 2 को कहेंगे क्या कहेंगे हम एथ कहेंगे इसी तरीके से सब होता है तो यहाँ पर हम लिख देता है कार्बन 3 प्रोप कार्बन 3 प्रोप लिख यह आपको कारवन स्रिंकला याद करना बेहद ही जरूरी है आयो पेसी नेम के बारे में अब दोस्तों हमारा इसके बाद कहाता है टू डिग्री अनु लगने अनु लगने मैं आपको बता है कि लाश्ट याने की सरनेम लाश्ट होता है पूरवे लगने मतलभ सुरूम हो गया सुरूम मतलभ जैसे मिश्टर लग रा डॉक्टर लग रा इस तरह के से तो दोस्तों इसमें क्या देंगे अब यहां पर ध्यान से देखें अगर आपके इतने हैं इन कहेंगे अगर एक्जाम्पल में तीन बॉंड लग रहा तो उसे क्या कहेंगे क्या हो जाएगा आइन हो जाएगा अब ध्यान से देखें जैसे कि आप इलकेन इलकाइन इलकीन के बारे में पढ़े होंगे सिंपल उसी तरीके से दोस्तों इस तरीके से इलकेन इल ट्रिक है यह जो आपको जो है फॉर्मूला है यह आपके लिए काफी ही महत्य पूर्न है अगर आप यह फॉर्मूला को याद कर लिए तो काफी आपको पता चल जागा दोस्तों एक पर और आपको रिविजन कराते हैं वन डिगरी पुर्वे लगना परतियास्थापित कहेंगे फलोरीन जैसा भी मैंने आपको बताए हैं कि एच के जगा पर हम फलोरीन, कलोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन भी लगा सकते हैं इस तरीके से और आपको मैं बता दिया हूँ वो किस तरह के यूज़ होंगे, परतियास्थापन किसे कहेंगे हाना, तो दोस्तों कोई भी जगा पर अगर एफ नाम का बंदा दिख रहा तो फलोरो कलोरीन नाम का बंदा दिखा तो तो कुलोरो देंगे, ब्रोमी नाम का बंदा दिखा, ब्रोमी, ब्रोमो और आई मलाव आईडी नाम का बंदा दिखे तो आईडो करेंगे, अब आते हैं, टू डिग्री पुरुवे लगने में, तो अगर आप देखेगा, अगर उस सनचना में रिंग बन रहा, रिंग, ये देखिए चारो तरफ जो है बौन बन रहा यानि कि रिंग हो गया ये जो है बॉन्ड बनाए तो इन कहेंगे दो बॉन्ड बने तो इन कहेंगे और तीन बॉन्ड बना रहा है तो उसे आइन कहेंगे जी हां दोस्तों तो यह फॉर्मूला का अगर याज कर ले तो आपके दे काफी महातिव पूर्ण है अब आपको छोटे स्रिंकला से लेकर चलते हैं छो दोस्तों आप देखिए मैंने अभी आपको बोले हैं कि एक्जामपल में आता है CH4.… यह है क्या है यह क्या है अगर आपको पता है इसका हिंदी पता है यह तो एक्जामपल में मेथिन होता है लेकिन कैसे निकला कैसे हुआ इसी को हम कहेंगे IUPAC है न दोस्तों तो आप देखिए इसको हम कैसे निकालेंगे सिंपल धासुट ट्रिक है दोस्तों धासुट ट्रिक देखिए अब देखिए इसी फॉर्मूला पर बठाएंगे आप इसको ध्यान से देखना दोस्तों जैसे की एक्जामपल में मैं आपको बताना चाहता हूँ आप ज्यादा बोरिंग ना हो इसलिए मैं एक्जामपल में आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों तो यह रहा है एक्जामपल वीर्त का मतला वीर्त में आपको लेना है साथ सेंटिमेटर त्रेज़या तो छेतरफल निकालना तो दोस्तो इसी फोर्मूला पर जैसे ये फोर्मूला है थोड़ा सा एक्जाम्पल के साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ जैसे ये देखिए विर्त्रे का 6 रफल निकाने ले बोड़ा त्रिजिया दिया हुआ है तो विर्त्रे का 6 रफल क्या होता है पाई आर स्कुर होता है तो पाई का मन बैस बाई साथ होता है और आर का मन हमारा यहां कितना दिया होता त्रिजिया साथ है तो साथ गुने साथ काट देंगे तो हमारा वन आ जागा और बैस से साथ को गुनाया कर देंगे तो बैस सते 154 तो यह हमारा इस फॉर्मूला पर डिनोट हो गया तो बलके इसी फॉर्मूला पर इसको बनाएंगे अब धियान से दिखें दोस्तों पहला पुरवे लगने में इसमें जो है कोई बंदा देख रहा ये बंदा फंलोरीन फंल इकलोरीं ब्रो अईद्सक्क कॉई दिख रहा यहाँ कार्बन है और है और फंल अब आते flav३द फॉष्प बिलकुल नहीं तो अब आते हैं चलिको भातारलीगे तूरिग्रीग पुरवेव लगने तो ये देखे हमारे एक कर्वन के क्या लिखेंगे मेथ लिखेंगे एक कर्वन के क्या लिखेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे हम मेथ हना एक कर्वन बन रहा तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम मेथ लिखेंगे उसका बाद दिखें यहाँ पर पलस करतेंगे तो डिग्री अनुलागने में देखते हैं, तो टो डिग्री अनुलागने में क्या कहता है, पहले हाँ देखिए, इसका जैसे example में हम संदशना सूत्र बना लेते हैं, तो example में अगर ये देखिए, कारबन एक है,Lifeशन कितना है, चार है, तो हैँदरोजन चार तरफ देगें, ter चार हैड हो जाना है यह देखें यह हम दे दिये हैं तो दोस्तों बिल्कुल आप देखें यह जो बॉंड बन रहा है एक दू तिन यह जो चार बॉंड नहीं है यह एक ही बॉंड है है यह एक ही बॉंड है तो आप देखें तो देखें इसमें जो है एक बॉंड है तो एक स्रीकी से यह बहुत ही इंपॉर्टन जो है फॉर्मूला दोस्तों अगर इस फॉर्मूला पर चले गए तो आई पीए से नेम करन जो निकालना आपके लिए दाल भात के बराबर है जी हां दोस्तों यह आप समझ गए दोस्तों अगर एक बॉंड बनाए तो हम एन लिखेंगे दो बॉंड बनाए तो इन लिखेंगे और तीन बॉंड बनाए तो हम क्या लिखेंगे आई लिखेंगे अब चलते दूसरा एक्जाम्पल की ओर तो दूसरा एक्जाम्पल को हम यहाँ पर ले लेते हैं है ना दूसरा एक्जाम्पल हम लेते हैं तो दूसरा एक्जाम्पल ह कोई बंदा दिख रहा नहीं दिख रहा यानिकि फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयों नहीं दिख रहा तो चलते आगे आगे देखे इसमें रिंग बन रहा इस निकला में रिंग बन रहा नहीं बन रहा आगे चलते हैं तो दोस्तों आगे देखे इसमें कितना कार्बन है इसमें बॉंड बन रहा तो एक बॉंड के लिए क्या Yoda करेंगे हैं यूज़ करेंगे एन तो यह देंगी इसका संदी क्य उजाएं हुजाएंगा इत्रें यह लिगी आपका ओनिकल गया है object, नाम इसका जो है नामकरन मयतन होता है ज्यादिक अगर इसका आगर पता हें हमेटें यह आप निकाल सकते हो इस फॉर्मूला के जर्यएं अ calling के और चलते हैं दोस्तों तो एकजामपल की और लेते हैं अहां पर साथ्यों हम्लe मुंध करते हैं रस कप्य का हमारा तीस एकज़ामपल है तीसरा एक्जाम्पल क्या ध्यान से देखना दोस्तों CH2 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 यह देखिए तीसरा एक्जाम्पल है पहले क्यों चलते हैं पुर्वे लगने में हाना पुर्वे लगने में क्या कह रहा है यानि कि कोई भी बंद है F C L B R I दिखे तो आप दो लेकिन यहाँ पर कोई वैसा ब मलब गोल है तो यह रिंग बन रहा है तो यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे साइकलो यूज़ करेंगे तो यहाँ पर लिग देंगे हम दोस्तों साइकलो क्या लिग देंगे साइकलो अब आगे चलते हैं पलस देकर के उसके बाद देखिए कितना कारबन दोस्तों एक कारब है हमने अभी बस समझाएं दोस्तों आइसा ये लगातार दो वह रहे हैं तो हम तो हमसे बॉंड कहेंगे दूसरा बॉन्ड गजतातार तीन रहे तो थिन पहांट उसको संधि करेंगे दूसरा इक बॉंड गोनल थै यह देख्यां केरें काल एक द८हांकि वाद के cyclopropane हमारा निकल चुका है जी हां दोस्तों अगर अच्छा लग रहा लाइक करना बिल्कुल ना भूलना और 200 के साथ कुछ अच्छा करना share कर देना चलिए चौटा example की ओर चलते हैं दोस्तों तो four example को हम ले लेते हैं four example क्या है CH2 दो बॉंड है CH मैनेस यह एक बॉंड है त्री यह देखें अब देखें दो बॉंड भी आ गया एक बॉंड भी आ गया आप कैसे बनेगा बिल्कुल दिमाग से लगा कर देखें फॉर्मूला की यूज करेंगे दोस्तों देखें आपको दिख रहा होगा यह सूत् कार्बन सिर्फ हैं एफ नाम के बंदा भी नहीं है और बीर्स ब्न एक नाम के बन रहें तो यहाँ पर लिखünfजाग रूह गया अब देखें उसके भी रहा एक बॉंड भी रहा तो हम जो है इसको लेंगे दो बॉंड के लेंगे हैंना क्या लेंगे दो बॉंड को लेंगे यहां पर ध्यान से देखना दोस्तों अगर एक्जांपल में यहां पर तीन बॉंड रहा दो बॉंड रहा एक बॉंड रहा तो हम तीन ही बॉंड को ल चुका है प्रोप पलस इन इसको कर देंगे एड तो जागा हमारा क्या प्रोपीन हो जागा प्रोपीन लिजे इसका आयोपेसी नेम निकल चुका है प्रोपीन अब लेकर चलते हैं पांच माए एक्जामपल की और दोस्तों वीडियो अच्छारा सब्सक्राइब कर लेना चैन यह देखिए दोस्तों इसका आप कैसे निकालगे आई पियसे ने देखने बारी लगत रहा है यहां नहीं हो रहा है कोई बंदन है इसमें दिख रा नहीं दिख रहा है क्लूरिन ब्रोमीन आईडी कोई मतलब आई नाम के भी बंदा नहीं दिख रहा आगे चलते हैं इसमें रिंग बन रहा नहीं बन रहा आगे चलते हैं आगे क्या कहे रहा कार्बन स्रिंगला में कितने कार्बन है एक कार्बन दो कार्बन तीन कार्बन चार कार्बन चार कार्बन के लिए क्या लें है तो एक्चुलि समयरा पलस देकर के हमारा एन लिखा जाएगा लेकिन मैं ऐपको इक बात और बताने वाला हूं तो यहाँ पर ध्याण दे यह कारशलिक Gen Energy का आप ध्यान दे सकते हैं नहीं भी लिख सकते हैं लेकिन आपको बता दिया एक्जाम्पल के लिए ताकि आपको कोई भूल चुक ना हो तो यह देखिए ऑर इनकों मिला देंगां क्या बन जागा हमारा bitcoin बन चुका आपका ब्यूटी इसका संद्रशना आई पीए सी नेम जो है निकल चुका है तो काफी आलका है दोस्तों अब एक्जाम्पल के तौर चलते हैं एक्जाम्पल को ले देते हैं तो आप देखिए छट्टा एक्जाम्पल क्या कहा रहा है सी एच टू एक बॉंड है सिस्टू एक बॉंड है सिस्टू लिजे क्लोरिन आ गया इसमें दोस्तों अब देखिए इसी सूत्र पर हम यूज करेंगे इसी फॉर्मूला पर यह देखि किया लिकर ब्र लेकर अडिकर को लेकर हमारा चाला कि यह नहीं है तो यह देखिए इसके बाद इसको आम अलग से बताएंगे आपको देखे यह का भझे यह जो के अधार से सुरूण करते एक ऊससिट वह त्दो फिर वह त्द देख यहाई यह किलोरीन को कम देना है कम ज्यादा नहीं तो आप जो है उल्टा इशाड करिए एक इधर से लिखिए दो यह कारबन हो गया और तीन हो गया क्योंकि कुलोरीन यहां पर कम हो जाएगा है ना तो यहां पर लिख दोगे आप वन मैनिस यानिके एक बांड वन और इसको नहीं भी लिख सकते हो लेकिन आपको बता दे रहे हैं आपको आगे दिक्कत ना हो ठीक है दोस्तों तो उसके बाद देखें कितने कारबन हो रहा है एक कारबन दू कारबन तीन कारबन उल्टा ले रहे हैं तो तीन कारबन के लिए हम क्या लिखेंगे प्रोप लिखेंगे प्रोप तो मैंने यहाँ पर प्रोप लिख दिये हैं उसके बाद देखें कितने बॉंड बन रहा है एक बॉंड दो बॉंड तीन बॉंड तो कितने बॉंड बन रहा है यह तीन को है लेकिन यहाँ पर एक बॉंड बन रहा तो एक बॉंड के लिए हम यहा हमारा इसको जो है निकल चुका है तो लाश्ट एग्जामपल को लेकर चलते हैं दोस्तों साथ में आपके लिए काफी ही महादपूर्ण है तो लास्टेजम्पल को आप देख लीए दोस्तों क्या करें तो अब खुच से बनाने की कोशिस कीजिए यह दिक है तीन बॉंड है एक बॉंड है एक बॉंड है तो मैं आपको बताऊंगा पहले सुरु तरीके से हम यूज करेंगे जाने कि जो हमने अभी जो आपको बताएं है यह टिप्स जो है सुरू से यूज करेंगे हैं ना दोस्तों तो मेठा सुरू से होता है हमारा वन डिगरी पुरवे लागने में परतिया स्थापिन कोई बंदा दिख रहा हमारा फुलोरो कुलोरो ब्रोमो आयो दो तीन चार करवन है तो यहां पर हम चार करवन है तो चार करवन के लिए क्या लेंगे हम ब्यूट लेंगे ब्यूट यह समझ रहे हैं दोस्तों चार करवन है चार करवन के लिए हम ब्यूट लेंगे हना दोस्तों अब देखिए उसके बाद कितने बॉंड बन रहा यहां तीन बॉंड भी बन रहा एक बॉंड भी बन रहा एक बॉंड भी बन रहा तो अभी मैं आपको क्या समझाए हैं अगर तीन बॉंड भी बने तीन बॉंड बने और एक बॉंड बने तो तीन बॉंड को ही लेना है तो यहाँ पर तीन बॉंड है तो उसके लिए क्या यूज़ क यह नाम निकल चुका हैं, जितना भी जितना से भारी भारी रहें, तो आप इस formula पर बैठा सकते हो, दोस्तों इस formula के आगे एक और होता है, लाश्ट होता है उसको जो आलगी पार्टनर बोले जाते हैं तो वो एली हैड कर्वो हैड होता है इस अरीके से होता है तो उसको अगर आगले वीडियो बताएं वे तो संभ़ हो जाएगा दोस्तों यह वीडियो काफी लंबा बन चुका है अगर आप समझ गए तो मेरे लिए बहुत अच्छा और यह पहले समझ लें कि आपको उस समझ में आया है या नहीं आया है या आप फोकस में इस वीडियो को देख रहे है जी हाँ दोस्तों अगर लाइक करिए तो लाइक करिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब निके चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस् झाल झाल